रूस ukraine युद्धर कौन रही अष्टम दिन पर फलाफल ताकू नहीं समीक्षा करुँच सुप्रसिद्ध प्रतिरक्षा एवं युद्ध विशेषज्ञ भारतर जणाशुणा expert major general PK Sehgal Odisha गणमाध्यम Nandighosha TV को देखते सर्वप्रथम एक्सक्लूसिव इंटरव्यू। सर, स्वागत कर रहा हूं Nandighosha TV में आपको। तीन तीन बार आपने देखा है, काफी एक्सपीरियंस है, इंडिया का जाने माने एक्सपर्ट है आप, Defence Expert, Defence analyst रहे। पहले ये रूस और ukraine वार को लेके आप क्या बताएंगे?
देखो, ukraine और रशिया की जो वॉर है, पहली बात है ये अनएथिकल वॉर है। रशिया ने एक ऐसे देश के ऊपर हमला किया जो जिसका रशिया के ऊपर किसी प्रकार का खतरा नहीं था। रशिया कहता था अगर ukraine नेटो का हिस्सा बनेगा तो मेरे को एग्जिस्टेंशियल थ्रेट होगा। मेरे मुताबिक गलत है, क्योंकि सेंट्रल एशियन यूरोपियन कंट्रीज जो है नेटो में जुड़ जुड़ गई, रशिया के टूट सोवियत यूनियन के टूटने के बाद में ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज रशिया में जुड़ गई, सेंट्रल एशियन कंट्री में अमेरिकन फोर्सेज हैं। अगर ukraine भी नेटो में चला जाता तो किसी देश के पास ताकत ही नहीं है, हिम्मत ही नहीं है रशिया के ऊपर हमला करने के लिए, ना अमेरिका ना नेटो और उनके कंबाइंड फोर्सेस भी। ऐसे में ये रशिया का कहना कि हमारे के लिए बहुत बड़ा खतरा था अगर वो नेटो का हिस्सा बन जाता, वो गलत है। वास्तव में रशिया की मेजर सोर्स ऑफ इनकम जो है ऑयल एंड गैस एक्सपोर्ट है। नब्बे प्रतिशत जो ऑयल एंड गैस पाइपलाइंस हैं वो ukraine से होके जाती है। और रशिया को ये डर था कि अगर ukraine नेटो के हाथ में चला गया तो ये पाइपलाइन को रोका जा सकता है, जिससे रशिया का इकोनॉमिक कोलैप्स हो सकता है। उस इकोनॉमिक कोलैप्स को बनाने के लिए और बचने से के लिए उन्होंने ये कार्रवाई की।
सर, आठ दिन हो गया रशिया ukraine युद्ध को, लेकिन रशिया जैसे सोचा था एक दिन में वार खत्म हो जाएगा, बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा, अभी ये नहीं हुआ। तो फ्यूचर कॉन्सिक्वेंस कैसे आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं?
देखो, रशिया ने ओवरवेलमिंग मिलिट्री ताकत इस्तेमाल की, cyber warfare, information warfare, psychological warfare. उन्होंने शौक और ऑ के माध्यम से उनको लगता था कि अड़तालीस घंटे में ukraine की फौज घुटने टेक देगी, वो सत्ता परिवर्तन कर देंगे, लेकिन उनको उस माफ़ी की कोई सफलता ही नहीं मिली। ukraine डट के खड़ा रहा, अपने प्रेसिडेंट के पीछे खड़ा हो गया और उनका जो मनोबल है, उनकी स्पिरिट है, रशिया उसको डिस्ट्रॉय नहीं कर सका। अभी आठ दिन हो गए, रशिया तकरीबन तकरीबन फंस गया, रशिया बैकफुट पर है, रशिया डेस्परेट है, डिसअपॉइंटेड है। इसीलिए अभी अभी वो न्यूक्लियर धमकी दे रहा है कि अगर उसको सफलता नहीं मिली और रशिया को का हार का सामना करना पड़ रहा या उसको लगे कि वो कम्प्लीटली बैकफुट पर है तो मैं न्यूक्लियर हथियार भी इस्तेमाल कर सकता हूँ। ये केवल धमकी है, प्रेशराइजेशन टैक्टिक्स है, इस्तेमाल तो नहीं कर सकता, क्योंकि करेगा तो कहाँ करेगा? क्या ukraine को हिट करेगा, यूरोप को हिट करेगा, अमेरिका को हिट करेगा, कहाँ हिट करेगा?
सर, अब जैसे लग रहा है अभी आ, क्या कंसिक्वेंस आएगा ये युद्ध और कितना दिन चल सकता है? सच में क्या थर्ड वर्ल्ड वार के तरफ हम जा रहे हैं?
लास्ट सवाल पहले करता हूँ, थर्ड वर्ल्ड वॉर की तरफ बिल्कुल नहीं बढ़ रहे। थर्ड वर्ल्ड वॉर होता ज़रूर अगर अमेरिका और रशिया के सैनिक जो आपसी में भिड़ जाते। अमेरिका ने शुरू में कह दिया था कि हम किसी भी हालत में अपने सिपाहियों को नहीं उतारेंगे वहाँ। नेटो के अगर सैनिक भिड़ जाते फिर भी थर्ड वर्ल्ड शुरू हो सकता था। नेटो भी नहीं आया, वो केवल और केवल उनको मॉरल सपोर्ट दे रहे हैं, ukraine को फाइनेंशियल सपोर्ट दे रहे हैं और वेपन सपोर्ट दे रहे हैं, लेकिन लड़ाई में नहीं आ रहे। और जब तक वो लड़ाई में शामिल नहीं होते थर्ड वर्ल्ड वॉर के कोई चांसेस नहीं। दूसरा कि ये लड़ाई कब तक चलेगी, ये तो लड़ाई ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि जहाँ तक ukraine का ताल्लुक है, ukraine अगर लड़ाई हार जाता है या सरेंडर कर देता है तो ukraine गुलाम हो जाएगा, वो गुलामी नहीं चाहता। रशिया जब तक कुछ बड़ी सफलता नहीं हासिल करता, इतना बड़ा खर्चा कर लिया है, सारे उसके अपने लोग उसके विरुद्ध हैं। अगर पुतिन को कुछ बड़ा ये दिखाने के लिए ना हुआ अपने लोगों को कि कितनी सफलता मिली है, तो पुतिन की अपनी जो कुर्सी है वो चली जाएगी।
सर, एक बड़ा सवाल आता है as repute defence expert of India, क्या आप इसको बताएंगे? ukraine जैसा अभी वार लड़ रहा है और यूनाइटेड नेशन में हमने वोट नहीं दिया रशिया के सपोर्ट में, रशिया के अगेंस्ट में, इसको लेके ukraine भी बहुत नाराज है, इसको लेके क्या बताएंगे? ये इंडिया का सही डिप्लोमेटिक चाल है क्या?
देखो, हर एक देश का जो है अपने हित को निगाह में रखते अपना स्टैंड लेते हैं। कहा जाता है कि किसी के देश के परमानेंट फ्रेंड नहीं होते, परमानेंट एनिमीज नहीं होते, लेकिन अपने हित जो है उन्हीं के अनुसार काम किया जाता है। रशिया ने शुरू से लेकर हिंदुस्तान की मदद की है, तीस बारी वीटो पावर हमारे खिलाफ, हमारे पक्ष में इस्तेमाल किया है। इकहत्तर वॉर में हमको बहुत बड़े पैमाने पर सहायता की, अमेरिका को चेकमेट किया, चाइना को चेकमेट किया। ऐसे में जो रशिया ने, हिंदुस्तान ने पॉलिसी अडॉप्ट की है, ये वही पॉलिसी है जो नेहरू ने अडॉप्ट की थी, जो इंदिरा गांधी ने अडॉप्ट की थी, नरसिम्हा राव ने, अटल बिहारी वाजपेयी, इसमें कोई तब्दीली नहीं आई, कोई भी देश। लेकिन बहुत बड़े पैमाने पर जो अमेरिका है, वेस्टर्न वर्ल्ड है, नेटो है, न्यूयॉर्क टाइम्स है, लंदन गाड़ी, गाड़ी जो गार्डियन है, वो सारे के साथ हिंदुस्तान को कह रहे हैं कि आप हमारे साथ पक्षपाती कीजिए। हिंदुस्तान किसी हालत में नहीं करेगा, हम बहुत बड़ी उभरती ताकत है, हमको कोई कोर्स नहीं कर सकता, हमको कोई प्रेशराइज नहीं कर सकता। हमने अपने हित को निगाह में रखते हुए वही फैसला लेना है जो हिंदुस्तान के पक्ष में है।
जैसे चाइना ने डायरेक्ट रूस को सपोर्ट किया लेकिन यूनाइटेड नेशन में सपोर्ट नहीं किया, इसमें लगता है चाइना और इंडिया का नियर फ्यूचर में रिलेशनशिप में कोई बड़ा सा परिवर्तन आएगा रशिया को लेके?
देखो, इस लड़ाई से जब केवल और केवल जो फ़ायदा है वो सब, सबसे बड़ा फ़ायदा चाइना को है। रशिया अमेरिका और नेटो की वजह से, क्योंकि उनकी इतनी ज़बरदस्त सैंक्शन लगी हैं जिसके इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस बड़े ज़बरदस्त होने शुरू हो गए हैं। रशिया को चाइना के गोद में डाल दिया है। पहले भी रशिया बड़े पैमाने पर चाइना पर डिपेंडेंट था, अभी बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाएगा अपनी इकोनॉमिक्स सर्वाइवल की वजह से। चाइना कहता है हम कोई सैंक्शन नहीं लगाएंगे। चाइना कहता है जो आपका तेल और गैस का जो रेवेन्यू के लॉस होगा हम तमाम खरीद लेंगे आपसे।
लेकिन हिंदुस्तान के खिलाफ रशिया किसी हालत में चाइना को सपोर्ट नहीं करेगा। और अगर हम हिंदुस्तान रशिया के खिलाफ हो जाते तो रशिया, चाइना और पाकिस्तान का नेक्सस बन सकता था, जो हिंदुस्तान के लिए बहुत ज़बरदस्त खतरा हो जाता।
लेकिन सर अभी जैसे प्रेडिक्शंस कर रहा है, चर्चा चल रहा है जे इसके बाद फिर चाइना ने ताइवान पर हमला कर सकता है।
अगर रशिया को सक्सेस मिल जाती, पहले 48 घंटे या 72 घंटे में वो जीत जाता, तो चाइना 100% ताइवान के ऊपर हमला करता। लेकिन अभी चाइना को साफ तौर पे नज़र आ रहा है कि एक छोटा सा मिलिट्री पावर जिसमें कोई क्षमता नहीं थी रिटेलिएशन करने के लिए, ukraine ने एक भी हमला नहीं किया रशिया के अंदर। अगर वो देश ने रशिया को इतनी बड़ी ताकत को रोक लिया है तो वो ताइवान को कैसे रोकेगा? ताइवान के पास मिलिट्री क्षमता है चाइना के बीजिंग को और शंघाई को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाने के लिए। फिर जहाँ तक अमेरिका और नेटो था, उन्होंने कहा कि रशिया के साथ वो नहीं भिड़ेंगे, लेकिन जो बाइडन ने साफ तौर पे कहा कि चाइना ताइवान के ऊपर हमला करता है तो हम हर प्रकार से चाइना ताइवान की रक्षा करेंगे। ऐसे में चाइना 100 बारी सोचेगा, क्योंकि रशिया जो ukraine में लड़ाई है, साफ तौर पे नज़र आ रहा है कि ये पुतिन का खात्मा है। पुतिन आहिस्ते आहिस्ते पावर खो बैठेगा और चाइना भी अगर इन्वॉल्व होता है ताइवान में तो जी पेंग का भी खात्मा साफ तौर पे होगा।
सर मेरा आखिर सवाल है, do you think that it is a big failure the evacuation procedure by the external affair ministry? जैसे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री इंडियन को वहाँ से इवैक्यूएशन करने के लिए जैसे लेट हो गया, ये एक एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री का एक uh, विफलता है क्या?
बिल्कुल नहीं। आप देखो, जहाँ तक सूडान में इवैक्यूएशन हुआ था, अफगानिस्तान से इवैक्यूएशन हुआ, ईरान से, इराक से, लीबिया से, केवल और केवल हिंदुस्तान ने अपने देश के लोगों को बचाया। 2014 के बाद में हमारी सरकार साफ तौर पे कहती है कोई भी हिंदुस्तानी कहीं भी दुनिया में फंसा हुआ है तो पूरा देश उसकी कोशिश करेगा मदद करने के लिए। अभी भी केवल हिंदुस्तान ही अपने लोगों को इवैक्यूएट कर रहा है और बहुत बड़े पैमाने पर उनको सफलता मिल रही है। हमारे प्रधानमंत्री ने 4 बारी मीटिंग की, अनेकों बारी रशिया के प्रेसिडेंट से बातचीत की, ukraine के प्रेसिडेंट से बातचीत की, मोल्डोवा के प्राइम मिनिस्टर से बात की, पोलैंड के प्राइम मिनिस्टर से, हंगरी के, ये सारे देशों के, ताकि हिंदुस्तान के नागरिकों को वहाँ से इवैक्यूएशन में और फर्दर सपोर्ट में मदद मिले। हिंदुस्तानी अपने नागरिकों को वहाँ से निकाल रहा है। जहाँ तक अमेरिका का ताल्लुक है, फ्रांस का, जर्मनी का, ब्रिटेन का, उन्होंने तो कहा है अपने आप निकल सकते हैं, निकलिए, हम मदद नहीं कर सकते। जहाँ तक पाकिस्तान और चाइना का ताल्लुक है, उनके 6000 और 2000, पाकिस्तान के 2000 स्टूडेंट्स हैं, चाइना के 6000 हैं, वो हिंदुस्तान से मदद मांग रहा है। पाकिस्तान को भी हिंदुस्तान मदद कर रहा है, अफ्रीका को भी हिंदुस्तान मदद कर रहा है। कोई भी और देश ने कोशिश ही नहीं की, ना ही क्षमता दिखाई है, ना ताकत दिखाई है अपने बच्चों को निकालने के लिए। हिंदुस्तान बहुत बड़े पैमाने पर, एक समय पे लगता था कि लड़ाई नहीं होगी, अमेरिका कहता था लड़ाई होगी और होगी, और उसकी तैयारी साफ तौर पे, लेकिन पुतिन ने साफ तौर पे कहा कि बाइडन झूठ बोल रहे हैं, अमेरिका झूठ बोल रहा है, हाहाकार मचा रहा है, शेर आया शेर आया, लेकिन मेरी, मेरी, मेरा कोई इरादा नहीं। ऐसे में अगर आप कहें कि लेट हो गए, हिंदुस्तान ने एडवाइजरी दिया था स्टूडेंट्स को एक महीना पहले कि आप निकल जाइए, लेकिन वो निकलने के लिए तैयार नहीं थे, वो कहते थे लड़ाई नहीं होगी।
सर, आखिर में क्या बताएंगे आप रशिया यूक्रेन को लड़ाई को लेके, युद्ध को लेके जो आप बताना चाहते हैं, इसका आखिर में क्या आप बताएंगे?
देखो, हम ये कहेंगे जहाँ तक हिंदुस्तान का ताल्लुक है, हिंदुस्तान ने अपना कैरेक्टर, अपनी सेंसिटिविटी, अपना कंपैशन दर्शाया है। जब भी कोई लड़ाई होती है बड़ी, तो उस समय देशों का या समाज का असली स्वरूप नज़र आता है। क्या आप में ह्यूमननेस है, क्या आप में एथिक्स हैं, क्या आप में मॉरल्स हैं। वो तमाम मॉरल्स और एथिक्स जो है रशिया में नज़र नहीं आए, वो तमाम और मॉरल्स वेस्टर्न वर्ल्ड में नज़र नहीं आए। वो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन केवल और केवल हिंदुस्तान जो है इस बेंडिंग बैकवर्ड्स की हमारे हर नागरिक को वहाँ बचाया जाए और फिर जो हमसे मदद मांग रहे हैं उसकी मदद कर रहे हैं। यूक्रेन ने 50 साल तक हिंदुस्तान को हर प्रकार अपोज किया, पाकिस्तान की सहायता की। उसके बाद भी यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर से दो बार बातचीत की और हिंदुस्तान उनको मेडिसिन भेजना शुरू कर दिया।
ଦେଖୁଥିଲେ ପଚାଶ ବର୍ଷ ଧରି ଯେଉଁ ୟୁକ୍ରେନ୍ ପାକିସ୍ତାନକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରୁଥିଲା, ଆଜି ସେଇ ୟୁକ୍ରେନ୍ ଭାରତକୁ ସାହାଯ୍ୟ ମାଗୁଛି ଏବଂ ଭାରତ ସବୁବେଳେ ପ୍ରତ୍ୟେକଟି ଯୁଦ୍ଧରେ ନିଜ ନୈତିକତା ମୂଲ୍ୟବୋଧର ପରିଚୟ ଦେଇଛି। ରୁଷ ଆଜି ଯୁଦ୍ଧ ଜିତିବ କି ଯୁଦ୍ଧ ନ ଜିତିବ ତାହା ସମୟ କହିବ, କିନ୍ତୁ ଭାରତର ନୈତିକତା ସବୁବେଳେ ବଜାୟ ରହିବ। ନୂଆଦିଲ୍ଲୀରୁ କ୍ୟାମେରାମ୍ୟାନ୍ ପ୍ରଦୀପଙ୍କ ସହିତ ବିଭୂତି ପତିଙ୍କ ରିପୋର୍ଟ, NandighoshaTV।